उधारण आठ बहुपद एकी घात तीन रिण तीन एकी घात दो बी धन तीन ए बी की घात दो रिण बी की घात तीन को बहुपद ए रिण बी से भाग दीजिए हल यहां भाज एकी घात तीन रिण तीन एका घात दो बी धन तीन ए बी का घात दो रिण बी की घात तीन है यह हमारा भाज है और भाजक जो है हमारा एरिण बी है अब भाज को हमको भाजक एरिण बी से भाग देना है एको सबसे पहले हमें एका घात तीन प्राप्त करना है उसके लिए हम एको किस से गुणा करेंगे जब हम एकी घाद दो से से गुणा करेंगे तो ए गुणित एकी घाद दो बराबर एकी घाद तीन उसी तरह से रिन भी को पुना हम एकी घाद दो से गुणा करेंगे तो हमें रिन एकी घाद दो भी प्राप्त होंगा अब इसे घटाने के लिए हम इसके चिन को बदलेंगे धन का रिन और रिन का धन एकी घात तीन को रिन एकी घात तीन से घटाएंगे तो शुन्य प्राप्त होंगा और रिन तीन एकी घात दो भी धन एकी घात दो भी को जब हम जोड़ेंगे तो हमें रिण 2 A की घात 2B प्राप्त होंगा अब हम इसे नीचे उतारेंगे धन 3 A B की घात 2 रिण B की घात 3 अब A को किस संख्या से यहां गुड़ा करें कि हमें रिण 2 A की घात 2B प्राप्त हो चुकि हम रिण चाहिए तो हम सबसे पहले रिन लिख लेंगे दो चाहिए तो हमें दो लिख लेंगे हमारे पास A पहले ही है तो यहां पे हम A B को गुणा करेंगे तो हमें क्या मिला रिन दो A का घाथ दो B उसी तरह से रिन B को जब हम रिन दो A B से कुणा करें तो रिन गुणित रिन धन दो ए बी की घात दो प्राप्त होंगा इसे हम घटाएंगे घटाने के लिए रिन का धन चिन बदला धन का अब रिन के लिए अब रिन दो ए की घात दो भी धन दो ए की घात दो बी को जब हम घटाएंगे तो शुन नी मिला और यहां पहे हमें मिला ए पी की घात दो रिण बी की घात तीन अब ए को हम जब धन भी से धन B के वर्ग से गुणा करेंगे B के वर्ग से गुणा करेंगे तो A गुनिद धन B का वर्ग बराबर A B का घाद 2 और रिण B को जब हम धन B के घाद 2 से गुणा करेंगे तो रिण B का घाद 3 घटाने पर सबसे पहले चिनवल बदलेंगे रिन का धन और धन का रिन तो A B का घाद दो रिन A B का घाद दो शुन्य हुआ हुआ और यहां पे भी हमें शुन्य प्राप्त हो रहा है यहां पे भागफल जो है हमें प्राप्त हुआ भागफल बराबर एक वर्ग दो एक घाद दो रिण दो ए बी धन बी का घाद दो और शिश्वल बराबर शुन प्राप्त हुआ ये हमारा प्रस्न का हल हुआ